गाइज बाउंस कमपनी अब आपको सिर्फ और सिर्फ 55,000 रुपिया में एलेक्ट्रिक स्कूटर दे रही है जिसमें आपको 70 से लेकर के 80 किलिमीटर तक का रेंज देखने को मिल जाता है सिंगल चार्च फे गाइज बाउंस कमपनी अपने तीन मोडल को मार्केट में सेल कर रही है लेकिन अभी रिसेंट में बाउंस कमपनी अपने एक न्यू मोडल को लॉंच किया है जिसका नाम है बाउंस इंफिनिटी E1X तो चलिए जानते हैं कि कमपनी किस आधार फे इस एलेक्टरिक स्कूटर को सिर्फ और सिर्फ 55,000 रुपिय में सेल कर रही है और गाइज चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन जरूर प्रेस कर ले ताकि आने वाली वीडियो की न सब्सक्राइब के साथ देखने को मिल जाता है लुक की बात करें तो इन दोनों की जो लुक है वह आपको पुराने वाले मोडल के जैसा ही देखने को मिलेगा लुक में कोई भी बदलाव नहीं किया गया है फ्रेंट में टेलिस कोपी सस्पेंशन दिया गया रेर में आपको डिल स्प्रिंग सॉक अबजॉर्बर देखने को मिल जाता है टायर सेक्षन की बात करें तो फ्रंट रेयर दोनों में आपको 12 इंच का टिवलेश टायर देखने को मिल जाएगा एलो आइविल के साथ और ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो दोनों ही पहियों में डिस ब्रेक दिया गया है कमबाइन ब्रेकिंग सिस्टम के साथ और अलिली डी लाइट देखने को मिल जाता है और अंडर दसीट आपको 12 लीटर का बूटी स्वेस भी देखने को मिलेगा अब अगर बात करें कि कमपनी इस इलेक्टरी की स्कूटर को इतने कम प्राइस पे कैसे सेल कर रही है तो गैज आप लोगों को बता दूं कि कमपनी बैटरी पेक का पैसा इंकुलूड नहीं किया है विदाउट बैटरी पेक के साथ इस स्कूटर को सेल कर रही है जो 50 km per hour की टॉपी स्वीट प्रॉइट करती उसकी प्राइस है 55,000 रुपिये और जो 60 km per hour की टॉपी स्वीट प्रॉइट करती उसकी प्राइस है 69,000 रुपिये अब आप ये सोच रहे होंगी बैटरी कहां से और कैसे मिलेगी तो गैज आप लोगों को बता दूँ कि बाउंस कमपनी अभी रिसेंट में सर्न मोबलीटी के साथ पार्टनर्स जिप किया है जिसके पास 550 से भी जादा बैटरी स्वाइपिंग स्टेशन है इंडिया के 18 अलग सीटी में उसी के थुरू कमपनी बैटरी प्रवाइट करेगी तो गैज कुल मिलाकर बाउंस कमपनी चीजों को घुमा करके पेस किया है अगर आप अलग से भी बैटरी पैक लेते हैं तो उसके लिए पैसा तो पेक करना ही होगा बस बाउंस कमपनी ने बातों को घुमा दिया है जिस वीडियो में सिर्फ इतना ये वीडियो गर अच्छले हुए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बिल आइकन प्रेस करना न भूले ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलेगे